Welcome guys, today I will show you JavaScript undefined and JavaScript null values वो कैसे हैंडलिंग करते हैं वो मैं दिखाऊंगा आज, ठीक है। आप लोग देख लीजिए, सीख लीजिए। अगर इस चैनल में कोई नया आया तो please subscribe on this channel and click on the bell icon to will get more videos. Okay, so चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं JavaScript undefined and JavaScript null values. Okay, उसका डिफरेंस भी क्या है वो भी मैं बताऊंगा आप लोगों को। ओके, तो देखिए JavaScript नाम नल वैल्यूज कैसे हैंडलिंग करते हैं। सपोज मैं यहाँ पे इफ कंडीशन में लिख रहा हूँ, ठीक है, टाइप ऑफ, सपोज मैं दे रहा हूँ my name, okay, my name पे मैं दे रहा हूँ अनडिफाइंड, ठीक है। अभी इसको मैं लॉक करके मैं दे रहा, देख रहा हूँ my name is undefined. Okay, else condition में क्या होगा, लॉग माय नेम, ठीक है, सेव। अभी देखिए क्या आ रहा है, देखिए इसका क्या आ रहा है, undefined, undefined is not, my name is not defined, ठीक है। एरर आ रहा है, क्यों एरर आ रहा है, क्योंकि इसका कुछ कंडीशन नहीं है। जस्ट मैंने यहाँ पे अनडिफाइंड को इफ कंडीशन पे ऐड किया। अनडिफाइंड कैसे होता है, अनडिफाइंड होता है मतलब जिसका वैल्यू सेट नहीं हो रहा है उसका अनडिफाइंड होता है, राइट। तो इसीलिए टाइप ऑफ यहाँ पे इफ कंडीशन में मैं ऐड कर दे रहा हूँ। ओके, अगर इसमें इफ कंडीशन में मैं दे रहा हूँ, सपोज मैं दे रहा हूँ my name type of undefined, तो फिर क्या होगा वो देखिए, log log my name is undefined. Else condition में क्या होगा, एल्स कंडीशन में होगा लॉग माय नेम। ओके, ये देखिए क्या आ रहा है, इसको मैंने कमेंट आउट किया। अभी देखिए इसका क्या आ रहा है, reference error, my name is not defined. मतलब ये जो अनडिफाइंड करके तुमने दे रहा है, आप लोग दे रहा हूँ, तो ये गलत है। ये अनडिफाइंड वो हैंडलिंग नहीं करता है क्योंकि उसका वैल्यू कुछ नहीं आता है, राइट। आइदर कुछ इन, इन स्ट्रिंग में क्या होगा, माई नेम, माई नेम पे आइदर एम्प्टी होगा और क्या होगा, नाल होगा, राइट। अनडिफाइंड कभी नहीं होगा। अनडिफाइंड आएगा कब, जब इसका वैल्यू सेट नहीं हो रहा है, जब इसका एरर आ रहा है, तब ये अनडिफाइंड शो होगा। अदर थिंग इज वैल्यू अगर सेट नहीं होगा तो इसका अनडिफाइंड आएगा, ठीक है। अनडिफाइंड पकड़ के आप इफ कंडीशन में, कंडीशन बेसिस में यूज नहीं कर पाएगा, ओके, ठीक है। तो देखते हैं, ठीक है, अभी मैं दिखा रहा हूं लाल नाल वैल्यू को कैसे हैंडलिंग करते हैं, ठीक है, वो मैं दिखा रहा हूं। उसके बाद मैं डिफरेंस में बता रहा हूं आपको कि कैसे होता है, ठीक है। मैं नाल वैल्यू वो कैसे सेट होता है और दिखाता है वो मैं दिखा रहा हूँ। वेर मतलब वेरिएबल कुछ ले रहा हूँ कि स्टूडेंट, स्टूडेंट को लेके मैं दे रहा हूँ नाल वैल्यू, ठीक है। ये JavaScript बहुत पावरफुल लैंग्वेज है, ये आपको सीखना पड़ेगा। अगर ये सीख जाएगा तो कहीं प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में कभी भी प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। ये JavaScript का बेसिक आइडिया होना जरूरी है, उसके बाद तो एडवांस तक जाएगा। अभी मैं बेसिक चीज सब कुछ मैं सिखा रहा हूँ, एकदम स्टार्टिंग से लेकर एंड तक पूरा मैं सिखा रहा हूँ आप लोगों को। एक चीज पकड़ के part by part by part मैं ब्रेक ब्रेक करके मैं दिखा रहा हूँ आप लोगों को, ताकि सीखिए, सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में जाइए, देखिए कैसे काम होता है, ठीक है। वो मैं आप लोगों को कोशिश कर, कर रहा हूँ दिखाने के लिए, सिखाने के लिए, ओके, ठीक है। तो देखते हैं चलिए कैसे होता है नल वैल्यू सेट होता है, ठीक है। अगर इस चैनल में कोई नया आया तो please click to subscribe and click on the bell icon, then you will get more videos and notification, okay, ठीक है। देखते हैं वेरिएबल स्टूडेंट सपोज मैंने लिया है null, okay, then I will show you console करके इसको मैं दे रहा हूँ स्टूडेंट, स्टूडेंट करके मैं दे रहा हूँ। उसके बाद इसका मैं टाइप ऑफ भी चेक कर लेते हैं कि क्या टाइप ऑफ आ रहा है। उसका पह-, पहले वीडियो मैंने अपलोड किया है, टाइप ऑफ क्या है वो मैं बोल दिया है आप लोगों को, आप लोग देख लीजिए इसका प्रीवियस वर्जन, प्रीवियस वीडियो, ठीक है। मैं दिखा रहा हूँ टाइप ऑफ क्या है, टाइप ऑफ स्टूडेंट, ठीक है। मैंने सेव किया, देखिए क्या है, पहले वाला क्या है नाल, दूसरा वाला क्या है ऑब्जेक्ट, मतलब इसका पहला क्या है नाल, यहाँ पे वेरिएबल नाल सेट किया है वैल्यू, इसीलिए इसका नाल आ रहा है, ठीक है। बट इसका टाइप ऑफ क्या है ऑब्जेक्ट, ये ऑब्जेक्ट करके आ रहा है। अनडिफाइंड को मैंने दिखाया था इफ कंडीशन लेके, वो क्या है, वो कुछ नहीं है, ठीक है, वो कुछ नहीं है, अनडिफाइंड जस्ट वैल्यू सेट नहीं हो रहा है, इसीलिए आपको अनडिफाइंड दिखा रहा है, ठीक है। बट नाल जब है, ये नाल को ये वैल्यू सेट हो रहा है, इसीलिए आ रहा है, ओके। तो अभी मैं दिखा रहा हूं कि नाल को कैसे हैंडलिंग होगा। Suppose variable student is equal to null, student student equal to एक ऑब्जेक्ट बना रहा हूं, first name is equal to Albert, ये just key and value, value जो कुछ भी दे सकते हैं, ठीक है। लास्ट नेम कैरोल मैंने दिया, एंड एज मैं दे रहा हूं, एज दे रहा हूं ट्वेंटी, ओके। ये इसका ऑब्जेक्ट मैं क्रिएट कर लिया है, राइट। अभी इसको मैं क्या करूंगा, टाइप ऑफ एंड सब कुछ मैं दिखाऊंगा इसका क्या आ रहा है, ठीक है। देखिए ये है आपका डिटेल्स ऑब्जेक्ट का, और टाइप ऑफ क्या है ऑब्जेक्ट, ठीक है। वो है JavaScript का नल वैल्यू सेट मतलब क्या है, पहले अपने स्टूडेंट करके दिया है नाल, वो नाल नहीं सेट हो रहा है, राइट। उसके बाद अपने क्या किया है, स्टूडेंट ऑब्जेक्ट के अंदर मैंने ऑब्जेक्ट पास कर दिया। इसके बाद क्या हो रहा है, ये नाल को रिप्लेस हो जा रहा है ये ऑब्जेक्ट, इसीलिए यहाँ पे आ रहा है, राइट। उसके बाद इसका टाइप ऑफ क्या है वो मैं चेक कर लिया है, टाइप ऑफ है ऑब्जेक्ट, ओके। तो ऐसे करके आप देख सकते हैं, ठीक है। अभी, अभी मैं दिखा रहा हूँ, सपोज मैं वेरिएबल स्टूडेंट ले रहा हूँ, स्टूडेंट को मैंने न्यू ऑब्जेक्ट करके मैं वेरिएबल ले रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद मैं दे रहा हूँ स्टूडेंट डॉट फर्स्ट नेम, इसका मैं कॉपी करके यहाँ पे पास्ट पेस्ट कर दे रहा हूँ, तब चलेगा कि ऐसे करके भी लिख सकते हैं। इसका तरीका बहुत है, ठीक है, लिखने के लिए तरीका बहुत है, आप ऐसे ऐसे करके भी लिख सकते हैं, ठीक है। स्टूडेंट फर्स्ट नेम, अभी मैं दिखा रहा हूँ स्टूडेंट लास्ट नेम कैरोल, ठीक है। Student dot age, student dot age equal to 20, ठीक है। उसके बाद इसका टाइप ऑफ एंड इसका कंसोल देख लीजिए क्या आया, देखिए आ गया। आप मतलब क्या ऐसे भी ऑब्जेक्ट सेट कर सकते हो, ऐसे भी ऑब्जेक्ट सेट कर सकते हो, ठीक है। ऑब्जेक्ट सेट करके आप ऐसे क्रिएट कर सकते हो, ओके। तो ऐसे करके ऑब्जेक्ट को यूज करना होता है। नाल को हम लोग हैंडलिंग कर सकते हैं एज पर वैल्यू सेट करके, ठीक है। उसका डिफरेंस, ये जो नाल है एंड अनडिफाइंड है, उसका डिफरेंस है, डिफरेंस क्या है वो मैं दिखा रहा हूँ। वो मैं देखिए मैं बोल रहा हूँ, ऑब्जेक्ट जो है ना, ऑब्जेक्ट इसका जो नाल है इसका इंडिकेट्स जो एब्सेंस होता है वो value for a variable, indicates the absence of a value for a variable. जो वेरिएबल है सेट नहीं हो रहा है बट वहां पे नाल आ रहा है बट वैल्यू है उसका, इसीलिए वो नाल दिखा रहा है। बट undefined क्या है? Undefined indicates that a variable has not been assign a value. Value जब असाइन नहीं होगा तब ये undefined होगा, ठीक है। ना, नाल क्या है? Null as an object, but undefined वो इटसेल्फ ही है, वो टाइप इटसेल्फ, उसका कुछ टाइप ऑफ नहीं होता है, एरे ऑब्जेक्ट कुछ भी नहीं होता है, ठीक है। तो ये है नाल एंड undefined का डिफरेंस। ओके, समझ गया नाल एंड undefined का क्या है, undefined का, ठीक है। चलिए दोस्तों, thank you, thanks for watching this video, see you on the next video.